हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए हम लोग कंटिन्यू करते हैं अपना टॉपिक Calorimetry, और इसमें हम लोगों ने अब तक क्या-क्या पढ़ा है ऑलरेडी वो एक बार देख लेते हैं। जो पहला वीडियो था Calorimetry का, जिसमें हम लोग ने पढ़ा था concept of heat, concept of temperature और दोनों का कंपैरिजन। सेकेंड वीडियो में हम लोग ने देखा था factors determine quantity of heat of a body, क्या-क्या फैक्टर्स होते हैं वो हम लोगों ने अच्छे से डिटेल में समझा था। थर्ड वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था टेम्परेचर और हीट का क्या डिफरेंस है, हम लोगों ने कंपेयर करते हुए इसको समझने की कोशिश करी थी। और चौथा वीडियो था उसमें हम लोगों ने HEAT CAPACITY के बारे में खूब डिटेल पढ़ा था। और पांचवा जो वीडियो था इसमें हम लोगों ने SPECIFIC HEAT CAPACITY के बारे में पढ़ा था, और जो हम लोग ने HEAT CAPACITY पढ़ चुके थे और SPECIFIC HEAT CAPACITY दोनों का डिफरेंस भी डिटेल में समझा था। ठीक है, तो अब तक हम लोग पांच वीडियो में ये सारा कर चुके हैं। इन सारे वीडियो का आपको जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप लोग को अगर कुछ भी डाउट है तो आप वहां पे जाके एक बार देख सकते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं आज क्या हम लोग पढ़ने जा रहे हैं इस वीडियो में। तो पहला जो टॉपिक रहेगा वो हम लोग पढ़ेंगे specific heat capacity of some common substances. कुछ कॉमन सब्सटेंस हम लोग लेंगे और उसके हम लोग SPECIFIC HEAT CAPACITY को हम लोग डिटेल में समझेंगे। ठीक है, और इसी के बाद नेक्स्ट टॉपिक हम लोग लेंगे Calorimeter. Calorimeter क्या होता है बेसिकली, उस वो कैसे बना रहता है, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज होती है, वो सारा डिटेल हम लोग टॉपिक 2 में पढ़ेंगे। बस इसके बाद जो फर्स्ट पार्ट है इस चैप्टर का Calorimetry का वो खत्म हो जाएगा और इसके बाद एग्जाम्पल्स शुरू हो जाते हैं। तो करीब इसमें 11 एग्जाम्पल्स हैं, सारे एग्जाम्पल्स हम लोग समझेंगे। और नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे इसी में जो एक्सरसाइज दी हुई है जिसमें करीब 30 क्वेश्चन है, वो सारे क्वेश्चंस हम लोग देखने जा रहे हैं। और इसमें 3 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी हैं, वो भी हम लोग देखेंगे। और लास्ट में करीब 13 न्यूमेरिकल्स हैं, वो सारे न्यूमेरिकल्स भी हम लोग एक एक करके देखेंगे। तो इतना कुछ हम लोग आज के इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। इसके अलावा हम लोग ये भी देखेंगे कि कुछ हिंट मैं आपको दूंगा जब क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने से पहले आपको मैं कुछ हिंट दूंगा और कुछ टाइम दूंगा जिसमें आपको उस हिंट के बेसिस पे आपको सॉल्व करना होगा वो क्वेश्चंस। ठीक है, आप वीडियो पॉज भी कर सकते हैं जब मैं आपको हिंट दूंगा। और चलते चलते जब ये क्वेश्चंस हम लोग ख़त्म कर चुके होंगे तब हम लोग आपको कुछ क्विक टिप्स भी देंगे जो आपको, जो कि आपको हेल्प करेगा इस क्वेश्चन को और बेटर वे में समझने में। ठीक है, तो ये हमारा पूरा एजेंडा है आज के इस वीडियो का। आपको कोई भी दिक्कत है या आपके कोई क्वेश्चंस या क्वेरीज हैं तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप और सिग्नल पे। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है nine six one nine zero nine double four zero four. और आपको सारे वीडियो देखने हैं तो आप मेरी वेबसाइट है vision and goal dot com, उसमें स्लैश फिजिक्स चैप्टर्स करके आप लिखेंगे तो आप मेरी वेबसाइट पर जाके भी फिजिक्स के सारे वीडियोस देख सकते हैं। इसका भी लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
इसके अलावा आप लोग से फ्रेंड रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा हमारे चैनल को, जो कि है shailendra srivastava. लाइक करिएगा, पसंद आता है, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी करिएगा, लेकिन बताइएगा ज़रूर कि आपको क्या पसंद नहीं आया। शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के बीच में, सो दैट सबको ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो का बेनिफिट मिले। और जैसे कि मैंने पहले बताया, आपकी कोई भी क्वेश्चंस हैं, कोई भी क्वेरीज हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट में लिखिएगा, मैं आपको जल्दी से जल्दी उसको रिवर्ट करूंगा। और आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, मेरा ईमेल आईडी है help at vision and gold dot com. ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। तो आज का जो पहला टॉपिक हम लोग देखने जा रहे हैं वो है specific heat capacity of some common substances. So friend, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग कुकिंग पॉट लेते हैं, ठीक है। सो कुकिंग पॉट का जितने पार्ट्स होते हैं वो अलग-अलग सब्सटेंस से या अलग-अलग मटेरियल से मिलके बना रहता है। For example, the base of a cooking pot is usually made up of copper. इसका जो बेस है वो कॉपर से बना रहता है। क्यों? कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसा जो कॉपर होता है ना वो बहुत ही लो SPECIFIC HEAT CAPACITY होता है। Copper has very low specific heat capacity. So इससे फायदा ये रहता है कि it need very less heat to raise the temperature, मतलब कम गर्म करने पे ही इसका टेम्परेचर बढ़ जाता है। और कॉपर हम सब लोग को पता ही है, इस वेरी गुड हीट कंडक्टर है। सो दैट्स वाई इसका जो बेस होता है वो कॉपर बेस का होता है। अगर हम लोग हैंडल की बात करते हैं तो the handle of a cooking pot is usually made up of या तो प्लास्टिक से बनता है या तो वुड से बनता है। क्यों? बिकॉज प्लास्टिक या वुड ये हाई SPECIFIC HEAT CAPACITY होता है, मतलब कि इसका जो टेम्परेचर होता है वो बहुत जल्दी गर्म नहीं होता है, या temperature won't become too high even it absorb large amount of heat. ज़्यादा गर्म होने के बाद भी इसका टेम्परेचर जल्दी नहीं बढ़ता है। और जो प्लास्टिक या वुड होते हैं ये गुड इंसुलेटर भी होते हैं, ठीक है। और of course plastic and wood have low density. Low density की वजह से ये बहुत ज़्यादा वेट भी पॉट पे नहीं बढ़ाते हैं। तीसरा पार्ट अगर हम लोग देखते हैं तो वो होता है stainless steel body. So the body of a cooking pot is usually made up of stainless steel. क्यों? बिकॉज जैसा कि हम लोग को पता है स्टेनलेस स्टील का जो SPECIFIC HEAT CAPACITY होता है बहुत लो होता है। दैट्स वाई ये बहुत ही कम हीट देने पे इसका जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा राइज हो जाता है, राइट।
और स्टील का फूड के साथ कोई केमिकल रिएक्शन भी नहीं होता है। सो, ये हम लोगों ने एक सब्सटेंस देखा जैसे हमारा कुकिंग पॉट था। सो, हम लोगों ने देखा कि the specific heat capacity of a substance is is characteristic property और ये डिफरेंट सब्सटेंस में डिफरेंट प्रॉपर्टी होती है। ज़्यादातर जो गुड कंडक्टर्स होते हैं उनकी लो SPECIFIC HEAT CAPACITY होती है, जबकि जो बैड कंडक्टर्स होते हैं उनकी हाई स्पेसिफिक कैपेसिटी होती है। जैसे समझने के लिए इस पिक्चर में देखते हैं, जो कॉपर होता है ना, कॉपर की SPECIFIC HEAT CAPACITY होती है मात्र 0.4 जूल पर ग्राम पर केल्विन, ठीक है, बहुत ही कम रहती है। लेकिन वाटर की देखते हैं तो ये होती है 4.2 जूल पर ग्राम पर केल्विन। सी देखिए, एक जगह 0.4 जूल है कॉपर का और वाटर का है 4.2, तो काफी ज्यादा डिफरेंस है। और कॉपर क्या होता है ना, ये गुड कंडक्टर ऑफ हीट होता है, लेकिन जो वाटर होता है वो बैड और पुअर कंडक्टर ऑफ हीट होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है दोस्तों, मैं एक बार फिर से आपको बताता हूं। Copper is a good conductor of heat but water is a bad और पुअर कंडक्टर ऑफ हीट। इसके बहुत सारे फायदे भी होते हैं कि वाटर हमारा बैड कंडक्टर होता है, ये हम लोग आगे देखने वाले हैं। फिर अगर हम लोग मान लीजिए कॉपर को और वाटर को अगर इक्वल मास में लेते हैं और उनको किसी बर्नर पे गर्म करते हैं सेम टाइम तक, तो ऐसा नोटिस किया जाता है कि कुछ समय बाद दोनों के टेम्परेचर में डिफरेंस होता है, ठीक है। ऐसा क्यों? This is because of their specific heat capacity. दोनों का डिफरेंस SPECIFIC HEAT CAPACITY में होता है, ठीक है। So that substance with low specific heat capacity shows a rapid and high rise in temperature, thus it is a better conductor of heat than the substance with high specific heat capacity which shows a slow or small rise in temperature. तो किसका टेम्परेचर कितना कितना जल्दी बढ़ रहा है ये पूरा डिपेंड करता है SPECIFIC HEAT CAPACITY के। नॉर्मली अगर हम लोग बात करें, water has usually high specific heat capacity जो कि होता है करीब four two double zero joule per kilogram per kelvin. ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, जो ग्राम में था जो था 4.2 जूल पर ग्राम पर केल्विन, लेकिन अगर हम लोग किलोग्राम में देखते हैं तो ये हो जाता है four two double zero joule per gram per kelvin. एक चीज़ आपको यहाँ पे और नोटिस करनी चाहिए कि specific heat capacity of same substance is different in different phase. Different phases में भी सेम सब्सटेंस की SPECIFIC HEAT CAPACITY बदल जाती है। जैसे specific heat capacity of water की अगर बात करें तो वो हो जाती है four two double zero joule per kilogram per kelvin. लेकिन अगर हम लोग आइस की बात करें तो वो हो जाती है twenty one double zero joule per kilogram per kelvin. और अगर इसको हम लोग स्टीम की बात करें तो ये हो जाती है four sixty joule per kilogram per kelvin, right. अब अगर हम लोग सबसे ज़्यादा SPECIFIC HEAT CAPACITY की बात करें तो मैक्सिमम SPECIFIC HEAT CAPACITY वो होती है हाइड्रोजन की, जो कि है one four six three zero joule per kilogram per kelvin. इसके बाद आप ये कुछ चार्ट देखिए जिसमें अलग-अलग सब्सटेंस की कितनी SPECIFIC HEAT CAPACITY होती है वो इसमें दिखाया गया है। नेक्स्ट टॉपिक आता है Calorimeter. सी Calorimeter क्या होता है? ये एक सिलेंड्रिकल वेसल होता है और ये यूज किया जाता है to measure the amount of heat gain और लॉस ऑफ ए बॉडी। किसी भी बॉडी में कितना हीट गेन किया है उसने या कितना heat lost किया है when it is mixed with the other body, किसी और बॉडी के साथ अगर उसको हम लोग मिक्स करते हैं तो, ठीक है। तो ये बेसिकली हीट मेजरमेंट करने का एक वेसल होता है। Now it is made up of thin sheet of copper. ये कॉपर से बनता है। क्यों? क्योंकि कॉपर एक गुड कंडक्टर ऑफ हीट होता है। So the vessel soon acquire the temperature of its content. जो भी इसमें डालते हैं वो, जो भी इसमें सब्सटेंस डालते हैं उसका जो भी टेम्परेचर है ये सून एक्वायर कर लेता है, ठीक है। नाउ कॉपर का जैसे हम लोग को पता है कि SPECIFIC HEAT CAPACITY बहुत ही कम रहता है। कॉपर है तो लो SPECIFIC HEAT CAPACITY कितना होता है? Point four joule per gram per kelvin. The heat capacity of calorimeter is low and the amount of heat energy taken by the calorimeter from the content to acquire its temperature is very small. तो मतलब जो भी इसमें सब्सटेंस डालते हैं उससे जो भी हीट अगर, अ, एक्वायर करनी होगी तो वो बहुत ही कम रहती है, वो नेग्लिजिबल होती है, ठीक है। अच्छा, the outer and inner surface of vessel are polished. इसके दोनों पार्ट, जो आउटर सरफेस रहता है और जो इनर सरफेस रहता है वो पॉलिश्ड होता है। क्यों? क्योंकि because of that it reduce the loss of heat due to radiation. किसी भी रेडिएशन के कारण भी अगर कोई लॉस ऑफ हीट हो-, होता है तो उसको भी वो रोक देता है। दैट्स वाई ये पॉलिश्ड होता है, आउटर और इनर सरफेस दोनों।
और फॉर इंसुलेशन करने के लिए इसको एक वुडन जैकेट के अंदर रखा जाता है। एक वुडन का हम लोग एक कवर बना देते हैं, उसके अंदर इसको रख जाते हैं। अब इसके बाद भी थोड़ी सी स्पेस बचती है, so the space between calorimeter and this wooden jacket, इसके बीच में हम लोग फिल कर देते हैं कोई भी पुअर कंडक्टर। पुअर कंडक्टर क्यों? जैसे कि कोई भी हीट ट्रांजिशन ना हो, तो वो हम लोग भर सकते हैं, या तो वूल भर देते हैं या कोई कॉटन भर देते हैं, ठीक है। To avoid heat loss by conduction, conduction के कारण कोई भी heat lost नहीं होना चाहिए। और it is covered with wooden lid, इसके ऊपर हम लोग एक वुडन लीड रख देते हैं to avoid any loss by convection. Convection के कारण भी कोई भी हीट का लॉस नहीं होना चाहिए। अच्छा, इसकी जो लिड होती है ना, इसमें दो छेद होते हैं। पहला छेद होता है उसमें स्टिरर डालते हैं। स्टिरर से क्या होता है, ये हम लोग जो भी कंटेंट में जो भी प्रॉपर जो भी सब्सटेंस डाला है उसको मिक्स करने में काम आता है। और दूसरे छेद से हम लोग थर्मामीटर डालते हैं to measure the temperature of the content, जो भी उसमें सब्सटेंस डालते हैं उसका टेम्परेचर नापने के लिए हम लोग थर्मामीटर डालते हैं, ठीक है। तो ये था Calorimeter के बारे में। चलिए अब देखते हैं हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स। पहला एग्जाम्पल है जिसमें क्या बताया गया है, इसमें बताया गया है कि an iron ball required 500 joule heat energy to raise its temperature by 10 degree Celsius. Calculate the heat capacity of the iron ball. मतलब एक आयरन बॉल है जिसकी 5000 जूल हीट एनर्जी लगता है, तब उसका टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ता है, तो इसकी HEAT CAPACITY क्या होगी। और नेक्स्ट पार्ट में पूछा है कि if mass of a ball is 1.1 kg, यहाँ पे उस आयरन बॉल का मास भी दिया है, तब पूछा है कि आप SPECIFIC HEAT CAPACITY बताइए उस आयरन की। इसको समझने के लिए, इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको कुछ हिंट देता हूं। इसमें आपको HEAT CAPACITY का फॉर्मूला और SPECIFIC HEAT CAPACITY का फॉर्मूला ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। ये मैं आपको दिखा रहा हूं HEAT CAPACITY का formula C dash is equal to heat energy required Q oblique rise in temperature delta T है। और specific heat capacity of iron का जो फॉर्मूला होता है वो होता है heat capacity of ball oblique mass of ball. इन दोनों फॉर्मूले को ध्यान में रखते हुए आप कोशिश करिए इसको सॉल्व करने के लिए। मैं आपको 30 सेकेंड का टाइम देता हूं।
चलिए 30 सेकेंड हो गए हैं, अब देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। सो, दोस्तों इसमें क्या दिया है, सबसे पहले इसमें हीट एनर्जी रिक्वायर्ड जो कि Q है वो दिया हुआ है, जो कि है 5000 जूल, और टेम्परेचर डिफरेंस भी दिया है जो कि है 10 डिग्री सेल्सियस, और इसको हम लोग केल्विन में कन्वर्ट करेंगे तो ये भी हो जाएगा हमारा 10 केल्विन। फिर हमारा फॉर्मूला है heat capacity C dash is equal to heat energy required Q oblique rise in temperature delta T. इसको हम लोग लिख सकते हैं C dash is equal to 5000 joule oblique 10 kelvin, और इसको सॉल्व करने पे आ जाएगा 500 जूल पर केल्विन। फिर हम लोग देखते हैं दूसरा पार्ट जिसमें पूछा गया था specific heat capacity of iron. Specific heat capacity of iron हो जाएगा, फॉर्मूला इसका है heat capacity of ball oblique mass of ball. तो हीट कैपेसिटी ऑफ बॉल हमें पहले से पता है जो कि है 500 जूल, पार्ट ए से हमें ये मिल गया, और mass of the ball question में दिया हुआ है विच इज 1.1 किलोग्राम। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा विच इज 455 जूल पर किलोग्राम पर केल्विन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल 2 कह रहा है calculate the heat energy required to raise the temperature of 2 kg of water from 10 degree Celsius to 50 degree Celsius. मतलब यहाँ पे इन्होंने 2 केजी ऑफ वाटर को बोला है कि कितना एनर्जी लगेगा, कितना हीट एनर्जी लगेगा अगर हमें उसका टेम्परेचर बढ़ाना है 10 डिग्री सेल्सियस से 50 डिग्री सेल्सियस में। और इन्होंने वाटर की SPECIFIC HEAT CAPACITY किलोग्राम में बताई है जो कि है 4200 जूल पर किलोग्राम पर केल्विन। ये आपको याद भी होना चाहिए, लेकिन इन्होंने क्वेश्चन में दिया हुआ है। ठीक है, इसको सॉल्व करने के पहले मैं आपको कुछ हिंट देता हूं और आप लोग खुद इसको सॉल्व करके एक बार देखिएगा। यहाँ पे आपको हीट एनर्जी रिक्वायर्ड का फॉर्मूला याद रखना चाहिए जो कि होता है Q is equal to M C delta T. इस फॉर्मूले को ध्यान में रखते हुए आपको मैं 30 सेकेंड का टाइम देता हूं, सॉल्व करिए।
चलिए देखते हैं इसका आंसर। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले इन्होंने मास दिया है जो कि है 2 केजी। इन्होंने SPECIFIC HEAT CAPACITY भी दिया हुआ है जो कि है 4200 जूल पर किलोग्राम पर केल्विन, और इन्होंने टेम्परेचर डिफरेंस वो हमें निकालना है जो कि होता है डेल्टा टी, मतलब डिफरेंस। तो 50 में 10 माइनस करने पे हमें 40 डिग्री सेल्सियस या 40 केल्विन का टेम्परेचर डिफरेंस मिल जाता है। बस हमें अब हीट एनर्जी रिक्वायर्ड का जो फॉर्मूला होता है Q is equal to M C delta T, उसमें ये वैल्यू पुट कर देंगे तो 2 into four two double zero into forty, इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा 336000 जूल। तो ये था हमारा Example 2। क्वेश्चन 2 की क्विक टिप है कि आपको एक तो फॉर्मूला याद होना चाहिए heat energy required Q is equal to M C delta T, और दूसरा डेल्टा टी यहाँ पे हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होती है। चलिए Example 3 देखते हैं। Example 3 में क्या कह रहा है, अब metal piece of mass 50 gram at 27 degree Celsius require 2400 joule of heat energy in order to raise its temperature by 327 degree Celsius. मतलब एक मेटल का पीस है 50 ग्राम का, 50 ग्राम का है, और वो 27 डिग्री सेल्सियस उसको लगता है, उसमें 27 degree Celsius require 2400 joule of heat energy उसको लगेगी अगर उसको टेम्परेचर रेज करना है टू 327 डिग्री सेल्सियस तक। मतलब 27 डिग्री सेल्सियस से 327 डिग्री सेल्सियस तक ले जाने में उसको 2400 जूल की हीट एनर्जी लगेगी। अब इन्होंने कहा है कि अब आप बताइए SPECIFIC HEAT CAPACITY उस मेटल की। इसको सॉल्व करने के लिए आपको SPECIFIC HEAT CAPACITY का फॉर्मूला याद आना चाहिए, जो कि मैं आपको बताता हूँ एज ए हिंट के तौर पे। वो है SPECIFIC HEAT CAPACITY, छोटा सी का सिंबल है, which is equal to heat energy, symbol है Q, oblique mass m into rise in temperature which is delta T. इसको ध्यान में रखते हुए आपको मैं 30 सेकंड का टाइम देता हूं, आप इसको सॉल्व करिए।
उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। तो इसमें क्या दिया है, इसमें दिया है मास इज इक्वल टू 50 ग्राम, जो कि अगर हम लोग किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं तो वो हो जाता है 0.05 किलोग्राम। इसके बाद इन्होंने हीट एनर्जी रिक्वायर्ड जो कि Q होता है वो इन्होंने पहले से दिया हुआ है विच इज़ 2400 जूल। अब इन्होंने राइज इन टेम्परेचर मतलब डेल्टा टी की बात कर रहे हैं, तो डेल्टा टी जैसे मैंने पहले ही बताया ये हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होती है, तो इसको हम लोग निकालेंगे बाय सब्सट्रैक्टिंग 327 माइनस 27 डिग्री सेल्सियस, तो ये हो जाता है 300 degree Celsius which is equal to 300 kelvin. बस हमारे पास सारी वैल्यूज आ चुकी हैं। बस SPECIFIC HEAT CAPACITY छोटा सी में आप, अ, जो फॉर्मूला है heat energy oblique mass M into rise in temperature delta T में वैल्यू रखेंगे तो ये हो जाता है 2400 जूल ऑब्लिक 0.05 के जी इंटू 300 केल्विन। इसको सॉल्व करने पे आंसर आ जाता है 160 जूल पर किलोग्राम पर केल्विन। एग्जाम्पल थर्ड की, इस एग्जाम्पल की क्विक टिप है कि आपको एक तो ये ध्यान देना है कि इसका जो टेम्परेचर डिफरेंस है वो हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होता है। दूसरा, जो इसमें मास दिया हुआ है वो 50 ग्राम है, आपको इसको केजी में कन्वर्ट करना होगा। और तीसरा टिप है कि आप फार्मूला आपको याद करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है some heat energy is given to 120 gram of water and its temperature rise by 10 Kelvin. When the same amount of heat energy is given to 60 gram of oil, its temperature rise by 40 Kelvin. The specific heat capacity of water is 4200 joule per kg per Kelvin. Calculate the amount of heat energy in joule given to water and specific heat capacity of oil. ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। कुछ हीट एनर्जी जब 120 ग्राम ऑफ वाटर को दिया गया तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है 10 केल्विन के। नाउ सेम हीट एनर्जी अगर हम लोग ऑयल को दिया जो कि 60 ग्राम का था, तो उसकी टेम्परेचर बढ़ जाता है 40 केल्विन का। SPECIFIC HEAT CAPACITY इनको दिया हुआ है वाटर का, वो चीज़ 4200 जूल पर केजी पर केल्विन, ये आपको याद भी होना चाहिए। अब इन्होंने क्वेश्चन पूछा है the amount of heat energy in joule given to water, कितना हीट एनर्जी वाटर में हम लोगों ने दिया था और SPECIFIC HEAT CAPACITY ऑयल का कितना है। इसको सॉल्व करने के लिए आपको हीट एनर्जी ऑफ वाटर जो कि Q is equal to M C delta T, ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। और SPECIFIC HEAT CAPACITY का जो फॉर्मूला होता है छोटा c which is heat energy upon mass into delta T, ये फॉर्मूला भी याद होना चाहिए। मैं इसको सॉल्व करने के लिए आपको 30 सेकंड का टाइम देता हूँ, एक बार आप सोचिए कैसे सॉल्व करते हैं। आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। So heat energy given to water ये हो जाता है mass of water, specific heat capacity of water और कितना टेम्परेचर उसमें राइज हुआ, तो एम सी डेल्टा टी यहाँ पे फॉर्मूला लग जाता है। तो मास ऑफ वाटर इन्होंने ग्राम में दिया था, तो इसको हम लोग ने केजी में कन्वर्ट किया, so which is why is comes 120 oblique thousand K G. Heat capacity of water हमें पता ही है 4200, और इन्होंने राइज इन टेम्परेचर 10 केल्विन खुद ही बताया हुआ है, तो डेल्टा टी हमें निकालने की जरूरत नहीं था, ये, ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था। बस इसको हम लोग अगर सॉल्व करते हैं तो आंसर आ जाता है 5040 जूल। नेक्स्ट पार्ट में इन्होंने कहा है heat energy given to oil is 5040, मतलब हमें देखिए यहाँ पे पता चल चुका है कि हीट एनर्जी कितनी दी गई थी, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन में देखिए क्या दिया हुआ है, अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें उसमें लिखा हुआ है the same amount of heat energy, मतलब जितनी हीट एनर्जी वाटर को दी गई थी उतनी हीट एनर्जी हमने ऑयल को दी थी। तो यही एनर्जी जब हम लोग ऑयल को देते हैं तब उन्होंने कहा कि स्पेसिफिक हीट एनर्जी बताइए। तो यहाँ पे हमने माना कि specific heat energy C joule per KG per kelvin, अगर ऑयल की होती है तो C is equal to amount of heat energy given to oil upon mass of oil into rise in temperature, ये इसका फॉर्मूला होता है। तो हीट एनर्जी उस ऑयल में जितनी दी गई थी वो हमें पता है, which is 5040 joule. Mass of oil इसको भी हमने केजी में कन्वर्ट किया तो ये हो जाएगा 60 ऑब्लिक थाउजेंड के जी और राइज इन टेम्परेचर क्वेश्चन में दिया हुआ है विच इज़ 40 केल्विन, और इसको हम लोग जब सॉल्व करते हैं तो आंसर आ जाता है 2100 जूल पर केजी पर केल्विन। इस क्वेश्चन की क्विक टिप है कि क्वेश्चन में दिया गया है कि same amount of heat energy is given to 60 gram of oil, मतलब जो हीट एनर्जी वाटर में दी गई थी वही हीट एनर्जी हमें ऑयल में दी जा रही है। तो अगर आपने फर्स्ट पार्ट में हीट एनर्जी निकाल ली है तो आपको ध्यान देना है कि आपको वही आउटपुट, वही आंसर आपको सेकेंड पार्ट में एज ए इनपुट लगेगा जब आप SPECIFIC HEAT CAPACITY का फॉर्मूला लगाएंगे। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान देना आपको। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, an electric heater of power 1000 watt raise the temperature of 5 kg of liquid from 25 degree Celsius to 31 degree Celsius in 2 minutes. मतलब 1000 वॉट का एक हीटर है जो 5 केजी एक लिक्विड है उसका टेम्परेचर बढ़ा देता है 25 डिग्री सेल्सियस से 31 डिग्री सेल्सियस में मात्र 2 मिनट में। और इन्होंने पूछा है आप इसका HEAT CAPACITY बताइए और SPECIFIC HEAT CAPACITY बताइए उस लिक्विड का। इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको कुछ हिंट देता हूं। पहली हिंट है कि आपको energy is equal to power into time ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, आपको HEAT CAPACITY सी डैश का फॉर्मूला पता होना चाहिए और SPECIFIC HEAT CAPACITY छोटा सी का फॉर्मूला पता होना चाहिए। इसको समझने के लिए, इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको 30 सेकंड देता हूं, आप इसको एक बार ट्राई करिए, फिर हम लोग इसको सॉल्व करते हैं साथ में।
आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले देखिए टाइम टू मिनट दिया हुआ है, इसको हमें सेकेंड्स में कन्वर्ट करना होगा। तो time t is equal to two minutes, अगर हम लोग कन्वर्ट करना है सेकेंड्स में तो इसको 60 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाता है 120 सेकेंड्स। अब इन्होंने राइज इन टेम्परेचर भी हमें बताना है, जो कि इन्होंने डेल्टा टी दिया हुआ है, 25 से 31 डिग्री सेल्सियस गया था, तो 31 minus twenty degree Celsius which comes 6 degree Celsius, और ये हमारा हो जाएगा 6 केल्विन। मास इन्होंने केजी में दिया ही हुआ है, अगर ग्राम में दिया हुआ था तो मैं इसको केजी में कन्वर्ट करता, लेकिन यहाँ पे केजी में दिया हुआ है तो ये अच्छी बात है। अब इसके बाद एनर्जी सप्लाइड इन्होंने दिया हुआ है। अब इसके बाद एनर्जी सप्लाई का फॉर्मूला लगाना है। Energy supplied by heater is equal to power into time, ठीक है। तो Q is equal to power इन्होंने दिया है 1000 वाट इंटू 120 सेकेंड्स, तो ये हो जाता है हमारा 1.2 point two into ten to the power five joule, ठीक। ये हमें मिल गया Q। बस अब इसके बाद हमें जो फार्मूला पता ही है, heat capacity C dash is equal to energy supplied Q upon rise in temperature delta T. Value put करेंगे तो हो जाएगा 1.2 point two into ten to the power five joule upon six kelvin. Further solve करने पे मिल जाएगा आंसर जो कि है two into ten to the power four joule per kelvin. Second part में SPECIFIC HEAT CAPACITY छोटा सी पूछा गया है, तो ये हो जाता है heat capacity upon mass. Heat capacity हमें Part 1 से पता चली गया है which is two into ten to the power four joule per kelvin, और ऑब्लिक मास हो जाएगा फाइव के जी। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा four into ten to the power three joule per K G per kelvin. इस क्वेश्चन की क्विक टिप है कि आपको energy is equal to power into time का फॉर्मूला पता होना चाहिए, और आपको ये चीज़ ध्यान देनी है कि टाइम हमेशा सेकेंड्स में रखना है और टेम्परेचर डिफरेंस हमारा हमेशा पॉजिटिव वैल्यू रहता है, और HEAT CAPACITY और SPECIFIC HEAT CAPACITY का फॉर्मूला आपको याद करना ही है, ठीक है। ये हो जाता है हमारा Example 5। आइए देखते हैं Example 6। Example 6 में कह रहा है a bucket contain 8 kg of water at 25 degree Celsius, 2 kg of water at 80 degree Celsius is poured into it. मतलब एक 8 केजी ऑफ वाटर था जिसका टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस था, उसमें 2 केजी और वाटर मिला दिया जिसका टेम्परेचर था 80 डिग्री सेल्सियस। और यहाँ पे इन्होंने कहा है कि जो बकेट है उसका अगर हीट एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी हम लोग नेग्लेक्ट करते हैं तो फाइनल टेम्परेचर उस वाटर का कितना होगा। अब यहाँ पे देखिए दो चीज़ें आपको ध्यान देनी है। पहली कि जो 8 केजी ऑफ वाटर है जिसका टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस था, जब उसमें 80 डिग्री सेल्सियस का जब पानी मिलाया तो उसका टेम्परेचर बढ़ा, ठीक है। लेकिन जो 2 केजी ऑफ वाटर था 80 डिग्री सेल्सियस का, जब वो भी 25 डिग्री सेल्सियस से मिला तो उसका टेम्परेचर घटा। तो यहाँ पे पानी दोनों जगह है अलग अलग क्वांटिटी का, बट एक का पानी का टेम्परेचर ज़्यादा है तो वो घट रहा है, और दूसरा जो पानी था जिसमें मिलाया गया वो उसका टेम्परेचर कम था तो वो बढ़ रहा है, ठीक है। और इन दोनों के अलावा और किसी भी तरीके से हीट एनर्जी का लॉस नहीं हो रहा है। इन्होंने बताया neglecting the heat energy absorb by the bucket, तो बकेट कोई भी तरीके की हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब नहीं कर रही है, तो जो भी हीट एनर्जी है वो इन दो वाटर के बीच में ही एक्सचेंज हुई है। इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको कुछ हिंट देता हूँ। पहली हिंट है fall in temperature of hot water आपको निकालना पड़ेगा और rise in temperature of cold water निकालना पड़ेगा। आपको 30 सेकेंड का टाइम देता हूँ, एक बार ट्राई जरूर करिएगा। आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। इसको समझने के लिए बहुत ही सब सिंपल तरीका है कि ये मान के चलिए जो फाइनल टेम्परेचर ऑफ वाटर था वो टी डिग्री सेल्सियस था, ठीक। पहले हम लोग देखते हैं जो पानी इसमें मिलाया गया जो कि 2 केजी का था तो उसका टेम्परेचर कम हुआ, ठीक है। तो fall in temperature of hot water जो 80 डिग्री सेल्सियस था वो टेम्परेचर कम हुआ टू टी डिग्री सेल्सियस, जो हमने मान के चला है कि टी डिग्री तक मान लीजिए आ गया होगा। तो डेल्टा टी यहाँ पे क्या हो जाएगा, 80 माइनस टी डिग्री सेल्सियस, ठीक। तो heat energy loss by hot water कितना हो जाएगा, Q is equal to M C delta T. तो ये हो जाता है 2 into C into delta T, जो कि है 80 माइनस टी, क्योंकि वो 80 से टी तक गया, उसका टेम्परेचर कम हुआ, ठीक। ये हो जाती है हमारी इक्वेशन नंबर 1। अब देखिए जो 8 के जी ऑफ वाटर था जिसका टेम्परेचर था 24 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, इसमें जब 80 डिग्री सेल्सियस मिलाया तो इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। जब ये बढ़ गया तो ये हम लोग लिखेंगे rise in temperature of cold water which is T minus twenty five degree Celsius, मतलब जो अभी बढ़ने के बाद जो टी हो गया टेम्परेचर उसमें से हमने 25 डिग्री सेल्सियस जो 8 के जी ऑफ वाटर का था पहले से वो माइनस किया तो हमें डेल्टा टी मिल गया। आपको ये चीज़ बतानी ज़रूरी नहीं समझता हूँ मैं, बट फिर भी मैं बता रहा हूँ कि डेल्टा टी हमेशा पॉजिटिव वैल्यू ही लेता है, ठीक। और इसके बाद heat energy gain by cold water ये हो जाएगा Q is equal to M C delta T.
M यहाँ पे है 8 kg, C is specific heat capacity of water और delta T which is T minus twenty five joule. ठीक, अब इन्होंने लिखा है neglecting the heat energy absorb by the bucket, which means heat energy loss by hot water is equal to heat energy gain by cold water. ठीक, और इन दोनों का ही फॉर्मूला हम लोग को पता चल चुका है, two C eighty minus T is equal to eight C T minus twenty five and this is coming from equation number 1 and 2। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, सी सी कैंसिल हो जाएगा, two eighty minus T is equal to eight T minus twenty five. Further solve करेंगे तो one sixty minus two T is equal to eight T minus two hundred, ten T is equal to three sixty and T is equal to three sixty by ten and that is become 36 degree Celsius and that is our final temperature of water which is 36 degree Celsius. So water का जो फाइनल टेम्परेचर बन जाएगा वो हो जाएगा 36 डिग्री सेल्सियस। इस क्वेश्चन की या इस एग्जाम्पल की जो क्विक टिप है वो आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि जो एक वाटर है जो राइज कर रहा है टेम्परेचर से और दूसरा वाटर है जो टेम्परेचर जिसका घट रहा है, ठीक है, और दोनों को हमें इक्वल करके इसको सॉल्व करना है। मतलब heat energy loss by hot water is equal to heat energy gain by cold water. इन दोनों को ही आपको पहले समझना होगा और आपको ये भी ध्यान देना है कि इसके अलावा कोई भी एनर्जी लॉस कहीं से भी नहीं हो रही है। Example 7 क्या कहता है, 40 gram of water at 60 degree Celsius is poured into vessel contain 50 gram of water at 20 degree Celsius. मतलब 40 ग्राम पानी जिसका टेम्परेचर 60 डिग्री सेल्सियस था उसको 50 ग्राम पानी जिसका टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस था उसमें मिला दिया गया। अब फाइनल टेम्परेचर उस लिक्विड का या उस मिक्सचर का हो जाता है 30 डिग्री सेल्सियस। और इन्होंने SPECIFIC HEAT CAPACITY भी बताया है जो कि है 4.2 जूल पर ग्राम पर केल्विन, और पूछा है calculate the heat capacity of the vessel, उस वेसल का HEAT CAPACITY बताइए। ठीक है, तो 40 gram of water at 60 degree Celsius is poured into vessel contain 50 gram of water at 20 degree Celsius. The final temperature of mixture is 30 degree Celsius. Taking the specific heat capacity of water at 4.2 joule per gram per Kelvin, calculate the heat capacity of the vessel. बहुत सिंपल सा है कि लॉजिक समझना है यहाँ पे। यहाँ लॉजिक समझने के लिए मैं आपको कुछ हिंट देता हूँ कि आपको पहली चीज़ तो पता होनी चाहिए heat energy given by hot water, जो कि होता है mass of hot water into specific heat capacity. दूसरा आपको पता होना चाहिए heat energy taken by cold water, जो देखिए जो गर्म पानी ने हीट एनर्जी दिया तो उसको कौन कौन लेगा, या तो एक कोल्ड वाटर लेगा और दूसरा वो वेसल लेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमने देखा heat energy given by hot water, ठीक। उसके बाद हमें देखना है heat energy taken by cold water which is mass of cold water into specific heat capacity into rise in temperature, और वेसल भी ले रहा है, ठीक है, तो उसका भी हो जाएगा heat energy taken by vessel is equal to heat capacity of vessel into rise in temperature. और इसके बाद हम इन तीनों इक्वेशन के बेसिस पे जो क्वेश्चन पूछा है calculate the heat capacity of vessel, वो हम लोग निकाल लेंगे। आपको मैं 30 सेकंड का टाइम देता हूं, एक बार सोचिए कैसे इसको सॉल्व करना है। चलिए आइए देखते हैं कैसे सॉल्व करना है। Let say heat capacity of vessel be C dash joule per kelvin. अब heat energy given by hot water is equal to mass into specific heat capacity into fall in temperature. इसमें मास भी पता है, SPECIFIC HEAT CAPACITY पता है और टेम्परेचर डिफरेंस भी पता है, डेल्टा टी। तो 40 into four point two into sixty minus thirty, और इसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा 5040 जूल। ये हमारी हो जाती है पहली equation which is for heat energy given by hot water. फिर हम लोग heat energy taken by cold water देखते हैं। ये हो जाती है mass of cold water into specific heat capacity into rise in temperature. इसकी सारी वैल्यू हमें पता है, तो this is become 50 into four point two into thirty minus twenty. इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा 2100 जूल। ये हमारी सेकंड इक्वेशन में जाती है। और third equation which is for vessel, which is heat energy taken by vessel is equal to heat capacity of vessel into rise in temperature, which is equal to C dash, जो कि हमें निकालना है HEAT CAPACITY of vessel का, into temperature difference which is 30 minus 20, and that is equal to 10 C dash joule. Now if there is no loss of heat energy, इनके अलावा कहीं भी हीट एनर्जी और लॉस नहीं होती है, तो क्या हो जाएगा, जितना गर्म पानी ने हीट एनर्जी दिया वो कोल्ड वाटर और वेसल उस उतना ही टेक करेगा, उतना ही लेगा, ठीक है। तो heat energy given by hot water is equal to heat energy taken by cold water plus heat energy taken by vessel. और इसको हम लोग फर्दर सॉल्व करते हैं तो heat energy given by hot water हमें इक्वेशन नंबर 1 से पता चल जाता है which is 5040 joule. Heat energy taken by cold water which is हमें इक्वेशन नंबर 2 से पता चल जाती है 2100 जूल। और heat energy taken by vessel हमें इक्वेशन नंबर थर्ड से पता चल जाती है विच इज 10 सी डैश। अब हम लोग इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो 10 C dash is equal to 2940 और C dash is equal to 294 joule per kelvin. और यहाँ पे ये हमें पता चल गया heat capacity of vessel is 294 joule per kelvin. Quick tip है कि आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि heat energy given by hot water is equal to heat energy taken by cold water plus heat energy taken by vessel.